लंबे अंतराल के बाद बीजापूर में एक बार फिर शणिवार रात से भारी बारिश के कारण जिले के नदी नाले उफान पर हैं जानकारिय नुसार बीजापूर भोपाल पटनम नेशनल हाईवे 63 मार्ग पर मोदकपाल के चिंता वागू नदी में बाढ़ाने से मार्ग अविरुद्ध हो गया है बीजापूर से जाने वाले वाहन मोदकपाल में खड़े हैं इसी तरहें बीजापूर से गंगालूर मार्ग भी अवरुद्ध हो गया है पोंजेर चेलपाल नदी में भारी बारिश से नदी उफान पर है पोंजेर इस्थित 85 ECRPF कैम में पानी भर गया है कैम के दो मोर्चे डूब गये हैं हलाकी जवान सुरक्षित हैं चेरपाल नदी में बाड से बस्ती डूबने की इस्थिती में है जानकारी के अनुसार रात से भारी बारिश से चेरपाल के 50-60 मवेशियों के बहने की सूचना मिली है मवेशी माली किसकी जानकारी जुटाने में लगे हैं ग्राम चिननाज जोजेर में बढ़ी नदी में बाड से गाउं के नौदस मवेश्यों के भी बह जाने की जानकारी मिली है। ग्राम रेटी में पाज से छे मोटर साइकल के नदी में बहने की बाद भी सामने आई है। ग्राम कोटेर की बढ़ी नदी में बाड से गाउं टापू बन गया है। ग्राम के गिरने से की भी सूचना मिली है। क्रिशिवेग्रानिक भीरेंद पालकेर बताते हैं कि पूर्व से भावी बारिश की चतावनी रही है। शैनिवार रात में 9 बजे के बाद से लगातार बारिश से लोगों का जन जीवन अस्त्रेस्त कर दिया। जिले में कई लाकों की बाड की खबर मिली है। एक ही रात में 154 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड दर्ज किया गया। क्रिशिवेग्रानिक ने बताया गिया भी बारिश सोमवार तक रहने की संभावना है। नदी नाले के किनारे रहने वालों को सुरक्ष स्थानों पर रहने के लिए प्रशासन द्वारा प्रयास किये जा रहे हैं। बीजापूर के तहसीलदार डी आर धुरू वर आर आई शंकरलाल कत नाम सुभाश कुडियम सहेद पटवारी वा अन्य मैदानी करमचारियों द्वारा बाड़ लाके में तौरा कर रहे हैं। साथी नदी नाले पार ना करने की हिदायत भी दी गई है। उर नाले घ्टे रहे हैं। प्रацион को जितके पार को अचया करह deixa बढना आई हैं। सबुका जित रहा है। स duż एचा अन्य मोग नहां ह begitu आरा को ही नात पाई हैäss को माइना में पाई है। ळार शुर्द्वल्स है डुदिनissippi या नाइगा हुआ हाद नाइग भुटार। नाइगा, नाइगा।